हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, शिक्षा भर्ती जुड़ी कोई भी अपडेट हो मैं आपके पास वीडियो जरूर लाता हूं। और दोस्तों, जैसे आपको मालूम है कि लगातार आप प्रयासरत रहे हैं पद वृद्धि को लेकर, नाम मात्र के पदों पर भर्ती की जा रही थी, लेकिन अब पद वृद्धि की जा रही है दोस्तों, जिससे कि हमारे सभी भाई बहनों को लाभ मिलेगा। पूरी न्यूज आई हुई है दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं, शिक्षक पात्रता परीक्षा पास वेटिंग कैंडिडेट को डीपीआई के उप संचालक ने दिया आश्वासन। हाई स्कूल मिडिल स्कूल में शिक्षकों की भर्ती के लिए बढ़ेंगे 8000 पद, जल्द जारी होगा नोटिफिकेशन। इस न्यूज में देखें दोस्तों तो स्कूल शिक्षा विभाग में 8000 और उच्च माध्यमिक और माध्यमिक शिक्षकों की भर्ती करने जा रहा है। इस संबंध में लोक शिक्षण संचालय डीपीआई ने जल्द ही नोटिफिकेशन जारी करेगा। इस मामले में शासन की मंजूरी का इंतजार है। इन पदों के बढ़ान बढ़ने से वेटिंग कैंडिडेट और नियुक्ति का इंतजार कर रहे अन्य वर्गों के अभ्यर्थियों को लाभ मिलेगा। यानी जो वेटिंग है वहां पर वेटिंग क्लियर होगी और जिनका नाम अभी वेटिंग में नहीं उन्हें भी वहां पर लाभ मिलेगा। दोस्तों, हाई स्कूल और मिडिल स्कूलों में करीबन सत्तर हजार पद खाली हैं। करीब बीस हजार पदों पर भर्ती प्रक्रिया जारी है। इनमें से तेरह हजार शिक्षक नियुक्त किए जा चुके हैं, बाकी आठ हजार पदों पर नियुक्ति किन्हीं कारणों से अटकी हुई है। इसके अलावा विभाग आठ हजार और खाली पदों पर भर्ती की तैयारी में है। इस तरह का आश्वासन बुधवार को डीपीआई के उप संचालक श्री कामना आचार्य ने शिक्षक पात्रता परीक्षा पास करने वाले वेटिंग कैंडिडेट को दिया है। अभ्यर्थी पद वृद्धि की मांग को लेकर पीएस स्कूल शिक्षा और डीपीआई आयुक्त को ज्ञापन देने पहुंचे थे। उन्होंने आश्वासन दिया है कि उच्च माध्यमिक शिक्षकों के तीन हजार एवं माध्यमिक शिक्षकों के पाँच हजार पद बढ़ाए गए हैं, जिनका नोटिफिकेशन जल्दी जारी होगा। यहाँ पर यदि आप देखेंगे तो स्कूलों में खाली शिक्षकों के पद दोस्तों सत्तर हजार हैं। पहले वर्ग एक उच्च माध्यमिक शिक्षकों के सत्रह हजार पद, यानी फर्स्ट काउंसलिंग में पंद्रह हजार पद भरे जाएंगे। सेकंड काउंसलिंग में जो पद रह गए हैं और दो हजार पद, कुल मिलाकर सत्रह हजार पद भरने की बात आपके नोटिफिकेशन में कही गई है। वर्ग दो की बात करें शिक्षकों के पद अभी पाँच हजार छः सौ सत्तर हैं। वर्ग तीन की बात करें तो नौ हजार पाँच सौ। बढ़ने वाले वर्ग एक में पदों की संख्या है तीन हजार, तीन हजार पद और बढ़ाए जा रहे हैं दोस्तों। बढ़ने वाले वर्ग दो के पदों की संख्या पाँच हजार है, तो पाँच हजार पद और बढ़ाए जा रहे हैं। यहाँ पर यदि आप हम देखेंगे तो हमारे श्री रंजीत गौड़ जी का वक्तव्य आया है, जो लगातार जमीनी स्तर पर संघर्ष कर रहे हैं दोस्तों, और आपकी बात सभी तक पहुंचा रहे हैं। तो श्री रंजीत गौड़ जी को दिल से धन्यवाद। यहाँ पर आप देखें, पात्रता परीक्षा पास करने के बाद वेटिंग कैंडिडेट नियुक्ति का इंतजार कर रहे हैं। पद स्वीकृत नहीं होने से नियुक्ति नहीं मिल पा रही है। इसको लेकर लंबे समय से की जा रही मांग को सरकार ने मानकर कई बेरोजगारों को भला किया। यहाँ पर हमारे जो राज्य मंत्री स्कूल शिक्षा मंत्री जी हैं श्री इंद्र सिंह परमार, उनका भी वक्तव्य आया है। जैसे कि यहाँ पर लिखा है, स्कूलों में शिक्षा की गुणवत्ता के लिए सभी संभव प्रयास किए जा रहे हैं। शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया चल रही, रिक्त पदों की वृद्धि के भी प्रयास किए जा रहे हैं। इससे बेरोजगारों को नियुक्ति तो मिलेगी, स्कूलों में शिक्षकों की कमी भी दूर होगी दोस्तों। तो दोस्तों, ये आपके एकता की और लगातार प्रयास की सबसे बड़ी जीत है। आपको जितना भी थैंक्स बोलूं दोस्तों उतना कम है, फिर भी दिल से थैंक्स। ये वीडियो एक सूचना मात्र था, आपने इसे देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए धन्यवाद।